जिस तरीके से Elvish Yadav ने एक wild card entry Bigg Boss के घर में मारी और उसके बाद ट्रॉफी लेकर बाहर निकली, एक रिकॉर्ड कायम किया, बिग बॉस के इतिहास को एक किस्म से उन्होंने बदल दिया था दोस्तों। उसी तरीके से Adnaan Shaikh ने भी एक अलग रिकॉर्ड कायम किया है। वो रिकॉर्ड क्या है, चलिए बात करते हैं। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो दोस्तों Adnaan Shaikh अभी हाल फिलहाल ही बिग बॉस के घर में उनकी एंट्री हुई थी। अभी पिछले संडे को ही वो एंटर हुए थे और मंडे से हमने उन्हें देखना शुरू किया था। लेकिन देखा जाए तो भाई इस संडे तक उनको टाटा बाय बाय भी घर से कर दिया गया। तो दोस्तों Elvish Yadav ने तो रिकॉर्ड कायम किया था कि पहला ऐसा वाइल्ड कार्ड आया जिसने ट्रॉफी अपने नाम की, जिसने जो है सीजन जीता। लेकिन यहाँ पे ये जो Adnaan Shaikh हैं, ये पहले वाइल्ड कार्ड ऐसे आए जो कि एक हफ्ते के अंदर अंदर बिग बॉस के घर से बेघर भी हो गए। हालांकि यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि हम पहले क्लियर कर चुके हैं कि उनके इविक्शन का मेन कारण क्या था। जनता का तो इसमें रोल था ही नहीं। बिग बॉस ने अपने हिसाब से अपना दिमाग लगा के अपना खेला जो रचा घर के अंदर, उसी के तहत Adnaan Shaikh बिग बॉस के घर से बेघर हो गए और वजह हमने आपको वीडियोस में पहले बता दी है। तो भाई आपको क्या कुछ है इस रिकॉर्ड पर कहना, कमेंट्स में बताइएगा जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।